सभी दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद। मैं नरेश सिंह आप सभी का YouTube channel preparation of teaching NTA NET में स्वागत करता हूँ। आज फिर जो है हम Head constable LDCE के एक पुराने पेपर पे बात करेंगे। पहले से हम तीन जो है ओल्ड पेपर के सेट बना चुके हैं, ये चौथा है जिसमें पहले हमने पहला वाला जो है इंटेलिजेंस अवेयरनेस और रीजनिंग, दूसरा जो नंबरिंग एबिलिटी है उसके संबंध में बनाया था। इसके बाद एक सेट जो हमने आपका प्रोफेशनल सब्जेक्ट के संबंधी बनाया था, तीसरे में जो दोनों में मिश्रित था, और चौथा जो आज का है आपका ये लैंग्वेज और कम्प्रहेंसिव वाला है जो कि आपकी भाषा का है। इसमें हम 176 से लेकर 200 क्वेश्चन तक ये हिंदी के ही क्वेश्चन होंगे जो आपका लैंग्वेज वाला है। और यह जो यूनिट है आपके लिए सबसे नॉर्मल है, यानी कि सबसे आसान है नंबर लेने के लिए। इसमें कुछ भी नहीं है, इसमें समास पूछा गया है और संधि पूछी गई है, इसके बाद तत्सम पूछे गए हैं, लोकोक्तियाँ पूछी गई हैं, कुछ सरल वाक्य के बारे में पूछा गया है, यानी कि बहुत ही आसान है। आपने एक बार इनको देख लिया और तो आपके समझ में आ जाएगा। तो चलते हैं 176 क्वेश्चन पर, पहले देख लेते हैं क्या लिखा। निम्नलिखित प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त समास छांटिए। आपको समास बताना है। मैं समास आपको अभी अगर आपने नहीं देखा है या आपको पता नहीं तो एक वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि छह प्रकार के समास हैं, छह प्रकार के समास की अलग-अलग विशेषता है। जैसे मैं आपको अगर बताऊं कि उनकी क्या विशेषताएं हैं, जैसे मान लिया द्वंद्व समास होता है, उसमें दोनों प्रधान, दोनों, दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे माता पिता, दिन रात, ऊपर नीचे। एक होता है आपका बहुविग्रह समास, इसमें कोई अन्य पद प्रधान होता है, जैसे विषधर यानी विष को धारण करने वाला, जैसे सांप हो गया, नाग हो गया, ये कह सकते हैं। और जो कर्म धारण समास है उसमें कुछ एक शब्द जैसे का, को, का को हटाया जाता है। और जो दूसरा आपका द्विगु समास होता है उसमें क्या है आपका संख्या बताता है, जिसमें संख्या होती है। कहना मतलब मैं आपको जो वीडियो बनाऊंगा आप उससे पूरा एक ही वीडियो में पूरा समझ जाएंगे और कभी भूल भी नहीं पाएंगे। यह एग्जाम तो क्या दूसरे एग्जाम में भी आप आसानी से कर सकते हैं। तो इसमें पूछा गया 176 में रामानुज में क्या कौन सा समास है? ए तत्पुरुष समास, बी द्वंद्व समास, सी कर्मधारय समास, डी बहुविग्रह समास। तो 176 का जो है इसमें तत्पुरुष समास है। रामानुज का मतलब होता है राम का अनुज या राम का छोटा भाई। और 177 जो है 177 सह परिवार में कौन सा समास है? इसमें भी होता सह परिवार का मतलब परिवार के साथ।
और ए में है अव्ययभाव समास, बी में तत्पुरुष समास, सी में द्विगु समास, डी में बहुविग्रह समास। तो अव्ययभाव समास जो होता है इसके बारे में मैं बताया नहीं आपको। इसमें अव्यय होते हैं, कुछ आठ दस अव्यय हैं जो आप एक बार रख लोगे, याद कर लोगे तो कभी नहीं भूलोगे कौन कौन सी। तो सह परिवार में भी वैसे आपको बताऊं तत्पुरुषी समास है जो बी ऑप्शन है सही है। 178 में रात दिन में कौन सा समास है? द्विगु समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और डी कर्मधारय समास। तो 178 में क्या है? द्वंद्व समास है। इसमें क्या होता है? दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे रात दिन हो गया, माता पिता हो गए, ऊपर नीचे हो गया, राजा रानी हो गया, जितने भी कहना मतलब दोनों प्रधान है। ये तो बहुत ही सिंपल है, अगर इससे कोई कोई तो इसमें जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, द्वंद्व समास। अब चलते हैं 179 पर, वनवास। कहना मतलब वन में वास करना या वन में रहना, यह है अव्ययभाव समास। तो अव्ययभाव में तो आएगा नहीं क्योंकि इसमें अव्यय नहीं है। कर्मधारय समास नहीं आएगा, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास। तो 179 का जो है इसमें तत्पुरुष समास है, सी आएगा, यानी कि सी ऑप्शन सही है। आप चिंता न करें, अभी आपको समझ में समास के बारे में नहीं आ रहा। मैं जो वीडियो बना रहा हूँ बहुत ही आसान है, आप एक बार उस वीडियो को देख लें तुरंत समझ जाएंगे। कोई भी शब्द आएगा आपके इसमें यह है, क्योंकि कुछ समास की विशेषताएं हैं, कुछ समास के संबंधी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, वो देखनी आपको जरूरी है। जैसे 180 है चौराहा, इसमें ए बहुविग्रह समास, बी तत्पुरुष समास, सी अव्ययभाव समास, डी देगु समास, द्विगु समास। तो 180 में आपका आप देखो चौराहा द्विगु समास है इसमें, कहना मतलब जो संख्या बताता हो, द्विगु समास जहाँ भी आएगा, जैसे चौराहा हो गया, तिराया हो गया, दस मुखी हो गया, जहाँ भी पहले संख्या आएगी तो वहाँ द्विगु समास होगा। तो 180 का डी ऑप्शन सही होगा। अब 181 से लेकर 185 में देखते हैं क्या पूछा। निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल असंगत शब्द छांटना, इन चारों में से कौन सा है? तो 181 में क्या दिया? शारीरिक, दैहिक, मानसिक, ये तीनों हो सकती हैं। क्या हो सकती है? आदि। तो इसमें आदि शब्द अलग है क्योंकि ये क्या है, आदि मतलब होता पीड़ा, दुख, संकट। तो ये तीनों संकट, जो संकट, दुख है या पीड़ा है, वो दैहिक भी हो सकती है, शारीरिक, मानसिक भी, तो तीनों एक से है, लेकिन इसमें डी ऑप्शन आपका अलग हो जाएगा। प्रश्न नंबर 182, चोट, जख्म, खून, पीड़ा। तो इसमें जो है ए ऑप्शन अलग है क्योंकि चोट लगने के कारण जख्म भी हो सकता है, चोट लगने से दुख भी हो सकता है, खून भी निकल सकता है और पीड़ा भी। तो ये तो तीनों तो एक है, लेकिन चोट अलग चीज़ है, तो असंगत चोट आएगा इसमें, ए ऑप्शन सही है। प्रश्न नंबर 183, प्रतियोगिता, भोजन, खिलाड़ी, दौड़। इसमें क्या भोजन अलग है, प्रतियोगिता, खिलाड़ी, दौड़ ये एक समान माने जाएंगे।
अब प्रश्न नंबर 184 पे चलते हैं। इसमें दिया युवती, बालिका, दुहिता, नवयुवक, तीनों जो फर्स्ट है दोस्तों इसमें क्या है, स्त्रीलिंग है, और चौथा जो है आपका पुल्लिंग है, तो इसमें पुल्लिंग यानी कि नवयुवक आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। प्रश्न नंबर 185, रोस, कोप, अमक्स, अशोक, यह जो है ऊपर इनका कोई ना कोई मीनिंग है। अशोक का क्या है, अशोक राजा होता है या वो, तो इसमें डी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप चलते हैं 186 से लेकर 189 में क्या पूछा, निम्न में से सरल वाक्य का चयन कीजिए। दोस्तों सरल वाक्य आपको सबसे पहले ये पता होनी चाहिए वाक्य कितने प्रकार के। वाक्य तीन प्रकार के, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य, और इनकी भी कुछ विशेषता, इसके संबंध में मैं एक छोटा सा वीडियो बना दूंगा। कुछ शब्द ऐसे हैं जो मिश्रित बना देते हैं, कुछ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो स-, संयुक्त वाक्य बना देती हैं, तो आपको वो देखना है। अभी चलते हैं 186 में क्या, उसने कहा कि कार्यालय बंद हो गया, यह भी सरल नहीं है। सुबह हुई और वह आ गया, यह भी सरल नहीं है। राहुल धीरे धीरे लिखता है, ये सरल है क्योंकि सरल वाक्य में क्या होता है, कर्ता एक होता है, क्रिया एक होती है। डी जो है, जो बड़े हैं उन्हें सम्मान दो, यह भी सरल नहीं है, तो सी ऑप्शन इसका सही है। 187, वह जो ही आए मेरे पास भेज देना, यह भी सरल नहीं है। बी, निधि टाइप करना सीख चुकी है, अब वह शॉर्ट हैंड सीख रही है। सी, विजय को बोलो कि फौरन चला जा आए। डी, यथासंभव वह कार्य शाम तक पूरा कर दो। तो इसमें निधि एक ही है और उसकी क्रिया भी एक ही है, टाइपिंग या शॉर्ट हैंड एक ही बात है, तो इसमें बी ऑप्शन हो जाएगा। 188, उसको इतनी जिम्मेदारी मत दो कि वह उन्हें निभा ना सके। बी में उन्हीं लोगों से मिलना चाहिए जिनसे सद्व्यवहार की शिक्षा मिले, कोई नहीं जानता कि कल क्या होगा। यह इसमें सी ऑप्शन सरल वाक्य है। द-, दया से बढ़कर कोई भाव नहीं, क्योंकि दया भाव दोनों दो अलग चीज हो जाती है, तो इसमें भी सी ऑप्शन होगा 188 का। 189 में विद्या से बढ़कर कोई धन नहीं, इसमें विद्या और धन दो है। देश में विकास कार्यों की प्रगति धीमी रही है क्योंकि सरकार के पास धन, यह संयुक्त वाक्य है। बड़ों को चाहिए कि बच्चों के प्रति अपने व्यवहार को नियंत्रण रखें, तो इसमें भी नहीं। यदि सफलता चाहते हो तो परिश्रम करना ही पड़ेगा, तो यह आपका एक सरल वाक्य हो जाएगा डी ऑप्शन। अब प्रश्न नंबर 196 से लेके नहीं 189 हो गया। अब चलते हैं प्रश्न नंबर 190 से लेके वन एक सौ पचानवे तक। नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में काले छपे शब्दों के चार संभावित तात्पर्य हैं, सही विकल्प चुनिए। तो आपको इनमें से छूट-, चुनना है कि उसका अर्थ क्या होता है।
तो 190 में दिया लौकिक, ए में दिया पकड़ लिया गया, कोई मतलब ही नहीं बनता। लौकी से बना नहीं, एक समान दिखने वाला नहीं, जो इस लोक की बात हो नहीं, नहीं, इसमें सी आएगा, एक समान दिखने वाला। मैंने आपको ये लौकिक वैसे मैं बताऊं, जब आपने अगर प्रमाण पढ़े होंगे तो उसमें जो लौकिक शब्द का बहुत मायने है, कहने मतलब जो प्रत्यक्ष प्रमाण है उसमें बात की गई है। प्रत्यक्ष प्रमाण, प्रमाण में जो है लौकिक होना चाहिए, जो आप उसको सत्य माने वह लौकिक होना चाहिए। जैसे एक समान ही दिखने वाला हो, जैसे मान लिया आपने को ज्ञान है कि जहाँ आग है वहाँ धुआं होता है, तो वह धुआं जो है जिस रंग का होता है, अगर भारत में है आग जली है, धुआं का रंग ऐसा है, तो अमेरिका कहीं भी, कहना मतलब पूरे लोक में एक ही समान दिखने वाला होगा, लौकिक होगा। यह जो है आपके प्रमाण से संबंधित है। कहना मतलब जो शब्द है लौकिक, तो उसका लौकिक का मतलब है एक समान दिखने वाला, पूरे लोक में एक समान होने वाला। 191 में दिया कृपा, दुख में सहानुभूति, बी दीन व्यक्ति की सहायता, सी पैसे से मदद, डी किसी के लिए कोई कार्य करना। तो कृपा जो है इसमें आएगी आपकी दीन व्यक्ति की सहायता, क्योंकि दुख में जो अब पहले दिया सहानुभूति, उसको सांत्वना बोलते हैं, सांत्वना देना। अगर किसी को दुख है, अगर आप उसको सहानुभूति देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, सांत्वना देना। अब पैसे से अगर किसी की मदद कर रहे हो तो उसको बोलते हैं सहायता देना। और किसी के लिए कोई कार्य करते हैं तो उसको उपकार बोलते हैं। तो इसका मतलब, ये कृपा का मतलब है आपका दीन व्यक्ति की 191 का सहायता। अब चलते हैं 192 पर। संकोच, किसी कार्य को करने में शर्म। बी दिया है अनुचित कार्य करने में हिचकिचाहट। सी दिया है बुरे कर्मों पर दुख। डी दिया आत्मविश्वास का न होना। तो 192 में संकोच को जो है झिझक भी बोलते हैं, हिचक भी बोलते हैं, लज्जा भी बोलते हैं और शर्म भी बोलते हैं। तो किसी कार्य को करने में जो शर्म है उसको संकोच बोला। 192 का जो है ए ऑप्शन से हो जाएगा। 193 में है निरपेक्ष। तो इसमें जो दिया है ए में जिसे कुछ भी ज्ञान न हो, बी में जो किसी की सुनता न हो, सी में जिसका कोई पक्ष न हो, सी डी में दिया है जिसको किसी बात की कामना न हो। तो दोस्तों 193 में जो निरपेक्ष दिया है उसका होता है उपेक्षा न रखने वाला या बिना पढ़ा लिखा, लगाव न रखने वाला या अलग रहने वाला, यानी कि जिसको किसी बात की कामना न हो, इसमें आ जाएगा।
और जैसे मान लिया ए में दिया जिसे कुछ भी ज्ञान ना हो अनभिज्ञ हो जाएगा, जो किसी की ना सुनता हो तो वह घमंडी बोल दो या कुछ ऐसे आ जाएगा, और जिसका कोई पक्ष ना हो निपक्ष आ जाएगा। तो जिस इसमें 193 का दिया है। अब है 194 अनपढ़, जो पढ़ने योग्य ना हो, बी में जो पढ़ा ना गया हो, सी में पढ़ा जिसका पढ़ना मना हो, डी जो पढ़ा लिखा ना हो। तो इसमें तो अनपढ़ तो वही है जो पढ़ा लिखा ना हो, डी बिल्कुल सिंपल है। अब 195 पे चलते हैं। शस्त्र, जो हथियार दूर से फेंका जाए नहीं, जिस हथियार को हाथ से लेकर लड़ा जाए, बिल्कुल सही है, बी सही आएगा। जो हथियार अचूक हो, डी जो हथियार मन पढ़कर प्रयोग किया जाए। तो शस्त्र होता है जिस हाथ, जिसे तलवार शस्त्र है, भाला जो हाथ में लेकर लड़ते हैं वो जो शस्त्र होता है। अब 195 हो गया। अब चलते हैं 196 से 200 तक। नीचे कुछ लोकोक्तियाँ दी गई हैं, प्रत्येक लोकोक्ति में जो उपयुक्त शब्द छाटा गया है उसके रिक्त स्थान में चयन कीजिए। बहुत ही सिंपल है। इसमें है कर तो हो भला। अब इसमें ढूंढना है आपको कौन सी, ए सेवा, बी भला, सी भला, डी बुरा। तो इसमें है कर भला तो हो भला, बी ऑप्शन सही आएगा। 197 में भगवान के घर है अंधेर नहीं, तो ए दीपक प्रसाद, सी में देरी मूर्ति। तो भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं, तो सी ऑप्शन इसमें आएगा। 198 के अंधेरे को हरा ही हरा नजर आता है, ए बचपन, बी सावन, सी बात, डी आँख। तो इसमें आँख के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है, तो डी ऑप्शन आएगा। 199 बंदर क्या जाने का स्वाद, इसमें ए मिठाई, बी अदरक, सी प्याज, जी डी जीरा। तो बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, अदरक आएगा, बी ऑप्शन बहुत ही सिंपल है। और 200 नंबर पे है अंधे में राजा, तो ए लंगड़ा, बी लूला, सी काना, डी पहलवान। तो अंधों में काना राजा, सी ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यह 176 से 200 के आपके हिंदी के क्वेश्चन थे, बहुत ही सिंपल है। और आपके जो भाषा से इसी तरह के, क्योंकि सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं, आएंगे, क्योंकि उसमें सब बताया गया है ऑब्जेक्टिव है। तो आपके समास लोकोक्तियाँ आएंगी, कुछ मैं और साधारण वाक्य आएंगे, और कुछ संध्या जो अभी 150 से लेके 175 तक छूट गया, उसको कल दूसरी वीडियो बनाएंगे, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता है तो उतना टाइम लगता है और देखने में भी थोड़ा प्रॉब्लम होता है। इनसे संबंधित मैं एक एक वीडियो बना दूंगा। अभी समास संबंधी आज ही वीडियो आपको मिल जाएगी, जो भी आप एक बार उस वीडियो को देख लेंगे तो आसानी से क्वेश्चन कर पाएंगे, क्योंकि प्रत्येक समास की एक विशेषता है, आपको सिर्फ वो समझना है। जैसे ही आप समझ जाएंगे तुरंत, जैसे मान त्रिभुज आ गया तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि त्रिभुज इसमें तीन, तीन का कहने मतलब इसमें जो है संख्या का ज्ञान हुआ है।
जैसे मान लिया विषधर आ गया, यानी कि अन्य पद प्रधान है, विषधर सांप हो गया, तो आपको उसके संबंध में वीडियो दे दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल अगर आपने, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मेरा, मैं जब वीडियो बनाता हूँ इतना मेरे को कोई ऐसा वो नहीं है ज़्यादा, लेकिन मैं अपना देखता हूँ कि सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे, तो मेरा मोराल जो है अप होता है और मेरे को फिर और ज़्यादा वीडियो बनाने की उत्सुकता होती है। थैंक यू, धन्यवाद।